हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं Pharmaceutics का एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है Cyclone Separator, इसको पढ़ाने वाला हूं। देखिए ये Cyclone Separator भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसे कि आपका हैमर मिल और बॉल मिल है, उसी प्रकार से Cyclone Separator से भी कई बार लॉन्ग क्वेश्चन देखने को मिला है। जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे अलग अलग स्टेट का, तो आपको Cyclone Separator पे किसी ना किसी फॉर्मेट में क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। ज्यादा संभावना लॉन्ग क्वेश्चन में आने का होता है, या तो शॉर्ट में आ जाए, नहीं तो आपको ऑब्जेक्टिव सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। इसके कंसेप्ट को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है और लोगों को डिफिकल्ट लगता है, लेकिन मैं आपको अच्छे तरीके से फील करवाऊंगा। साथ ही साथ क्लास में ही सारी चीजें याद करवाने की गारंटी लेता हूं। बस शर्त इतना होगा कि वीडियो को स्किप नहीं करेंगे और एकदम कंसंट्रेशन के साथ निगाहें टिका कर रखेंगे और नूनू बाबू सोना जादू टोना को भूल जाइए, थोड़ी देर के लिए मेरे साथ रहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बहुत अच्छे तरीके से। तो आपको स्टार्ट करने से बता दें, स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं कि सर पूरा सिलेबस मुझे आपसे पढ़ना है, तो मैं पूरा सिलेबस पढ़ा रहा हूं लाइव क्लासेस में, जो कि Udit Pharmacy ऐप पर डेली चल रही है, है ना। तो आप हमारे फ़र्स्ट ईयर के कोर्स को परचेज कर सकते हैं, वहां से मेरे साथ पूरे सिलेबस को आप पढ़ सकते हैं और बाकी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को मैं यूट्यूब पर भी आप सभी लोगों को पढ़ाता हूं, ठीक है। तो चलिए Cyclone Separator आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखिए जब सेपरेटर वर्ड लगा हुआ ना सेपरेटर, तो इसका काम क्या होगा? सेपरेट करने का काम होगा। तो देखिए आखिर है कहाँ का Cyclone Separator ये भी बता दें। तो Pharmaceutics का आपका चैप्टर नंबर फोर है यूनिट ऑपरेशन, इसका आपको सिलेबस में दिखा दे रहा हूं। चैप्टर नंबर फोर में आपको साइज सेपरेशन पढ़ना है, है ना, साइज सेपरेशन पढ़ना है। इसमें क्लासिफिकेशन ऑफ पाउडर मैंने पढ़ा दिया है। अब है Cyclone Separator देख लीजिए, ये है ना Cyclone Separator, इसी को पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए Cyclone Separator मैं डायरेक्टली पढ़ाना शुरू कर दूंगा तो समझने में थोड़ा दिक्कत होगा। इससे पहले आप इसके यूज को समझिए कि क्यों इसको जरूरत पड़ता है। जैसे आप समझिए कि घर में मिक्सी चलता है ना, मिक्सी चलता है ना, तो आप मिक्सी का कंस्ट्रक्शन अगर पढ़ने लग जाएंगे तो बोरिंग लगेगा। क्यों? जब तक आपको उसका यूज नहीं पता होगा। तो पहले इसका यूज समझिए कि क्या काम करता है। जैसे मिक्सी का काम करता है, चटनी पीसने का काम करता है ना। तब हम लोग चटनी, अच्छा चटनी पीसेगा, फिर कंस्ट्रक्शन बताएंगे तो आपके मन में फील होने लगेगा, अच्छा ऐसे कंस्ट्रक्शन है तो इस तरीका से पीस देगा। तो इसीलिए पहले आपको यूज पता होना चाहिए कि आखिर ये कौन काम करेगा, है ना। तो Cyclone Separator इतना तो पता चल गया कि नाम में सेपरेटर लगा हुआ है तो सेपरेट करेगा, किसको कहां से सेपरेट करेगा, तो वो चीज देखने के लिए यूजेस में आ जाइए। तो देखिए क्या कह रहा है, they are used to separate the suspension of solid in gas. Sir ये सस्पेंशन का होता है हमको यही नहीं बुझाता है तो कहां से समझेंगे। तो सस्पेंशन वर्ड का मतलब समझिए। दो चीजें मैं समझाने का कोशिश करूंगा, एक होता है सॉल्यूशन, दूसरा होता है सस्पेंशन। सॉल्यूशन मतलब हुआ कि जब चीनी को पानी में घोल दिए, चीनी इसमें अगर घोल दिए और डिसॉल्व हो गया पूरी तरीके से, तो वो क्या चीज तैयार हो गया, सॉल्यूशन।
लेकिन अगर पानी में कोई ऐसा सॉलिड डाल दिए जो कि घुलेगा नहीं और उसमें सस्पेंड कर जाता है इस प्रकार से, तो इसको सस्पेंशन कहते हैं। क्या कहते हैं? सस्पेंशन कहते हैं। मैं क्या बोल रहा हूं ध्यान से सुनिएगा। दो प्रकार का सस्पेंशन होता है, एक लिक्विड सस्पेंशन, एक गैस सस्पेंशन। अगर लिक्विड में, लिक्विड यानी कि मान लीजिए वाटर में कोई सॉल्यूट डाले हैं, कोई सॉलिड डाले हैं जो कि उसमें डिसॉल्व नहीं हो रहा है, तो इस प्रकार से सस्पेंशन हो जाता है। और गैस सस्पेंशन उसको कहेंगे जब एयर में कोई ऐसा सॉल्यूट पार्टिकल डाल देंगे जो कि उसके अंदर घुलेगा नहीं, है ना, घुलेगा नहीं, तो उसके लिए। तो यहां पर बात, जैसे एग्जांपल आप समझ लीजिए कि बहुत सारा ऐसा सस्पेंशन आता है, दवा आता है ना, जो कि कहता है ना सेक बिफोर यूज, अच्छे तरीके से हिलाइए, उसके बाद उसको खाइए, उसके बाद उसको क्या कहते हैं यूज करिए। क्यों? क्योंकि वो एक तरीके का सस्पेंशन है, है ना। सस्पेंशन एक प्रकार का डोजेस फॉर्म है जो कि आप पढ़ेंगे आगे। तो सस्पेंशन है जिसमें क्या होता है ना कि उसके अंदर का जो एपीआई है, ड्रग्स है, वो नीचे बैठ जाता है, है ना, नीचे बैठ जाता है। क्यों? क्योंकि सोल्यूबल नहीं है। जबकि आपका मल्टीविटामिन का जितना सिरप होता है वो क्या है, सॉल्यूशन एक तरीके से, सिरप उसको कहते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें पूरे तरीके से डिसॉल्व रहता है पार्टिकल्स, उसमें सस्पेंशन नहीं होता है, उसको नहीं कहा जाता है उस तरीके से, समझ रहे ना। तो मैं सस्पेंशन समझाने का प्रयास कर रहा हूं। सस्पेंशन आप समझिए कि कोई भी सॉल्यूट क्या कहते हैं लिक्विड है, उसमें कोई सॉल्यूट डाल दिए और डिसॉल्व नहीं हुआ और इस प्रकार से सस्पेंड कर गया पार्टिकल, तो उसको सस्पेंशन कहते हैं। इसी प्रकार से गैस में भी सस्पेंशन हो सकता है। तो अब जो ये Cyclone Separator है इसको क्यों यूज करते हैं, तो सस्पेंशन में से सॉलिड को निकालने के लिए, सस्पेंशन में से सॉलिड को निकालने के लिए। तो वही बोल रहा है they are used to separate the suspension of a solid in a gas. यदि गैस सस्पेंशन है तो गैस में से सॉलिड को निकालेगा। यदि it can be used with liquid suspension of solid also, कहने का मतलब यदि लिक्विड सस्पेंशन यानी कि लिक्विड में सॉलिड है तो सॉलिड को निकालने का काम करेगा, गैस में सॉलिड है तो गैस में से सॉलिड को निकालने का काम करेगा। तो इतना समझ गया ना, Cyclone Separator. Separator वर्ड का मतलब क्या है, सेपरेट करेगा किसको, सॉलिड को सस्पेंशन से, चाहे वो लिक्विड सस्पेंशन हो या फिर गैसियस सस्पेंशन हो, ठीक है। अब उसके आगे का नाम क्या है, साइक्लोन। तो यानी इसका मैकेनिज्म कुछ साइक्लोन पर बेस्ड होता है। साइक्लोन मतलब समझते हैं ना, समुद्र में जो तूफान आता है ना, इस प्रकार से गोल गोल घूमता है, तो वही चीजें हैं, साइक्लोन के बेस पर काम करता है। अब धीरे धीरे आप समझेंगे तो समझ जाएंगे सारी चीजों को। कह रहा है they are the machines that, machine है एक प्रकार का, that separate particulate matter from air, gas और वाटर स्ट्रीम। कहने का मतलब है कि कोई पार्टिकुलेट मैटर है, चाहे मान लीजिए सॉलिड है कोई भी, उसको सेपरेट करता है किससे, एयर से। अगर गैसियस सस्पेंशन होगा तो एयर से सेपरेट करने का काम करेगा, गैस से, या तो वाटर स्ट्रीम से। वाटर स्ट्रीम यानी कि कोई भी लिक्विड हो सकता है, उससे आपको सेपरेट करने का काम करेगा। तो इसका काम क्या है, फंक्शन क्या है, ये समझ में आ गया। अब प्रिंसिपल क्या है, किस प्रिंसिपल पर काम करता है। प्रिंसिपल समझने से पहले थोड़ा सा ये समझिए ये इमेज को, ठीक है। तो देखिए जो Cyclone Separator है वो कुछ इस प्रकार का बना होता है, ये दिख रहा है ना, इस प्रकार का आपको बना होता है।
तो इसका कंस्ट्रक्शन पढ़िए, उसके बाद मैं इसका प्रिंसिपल समझाऊंगा। तो कह रहा है कि it consist of a cylindrical vessel with conical base. तो देखिए इस प्रकार का एक सिलिंड्रिकल वेसल बना होता है, सिलिंड्रिकल वेसल बना हुआ है, उसमें एक कोनिकल बेस होता है, बेस होता है। तो वही चीज बोल रहा है, देखिए इस प्रकार से सिलिंड्रिकल बेस बना हुआ है ना, बेलनाकार, और इसमें कोनिकल बेस बना, सॉरी सिलिंड्रिकल बॉडी है और कोनिकल बेस है, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है, एक इनलेट लगा होता है। इनलेट मतलब एक साइड से होता है, और यहाँ से डर्ट, डर्टी एयर को डालते हैं। मान लीजिए एयर, डर्टी एयर किसको कहेंगे, जब एयर में कोई सॉलिड उसमें मिला हुआ है और उसमें से सॉलिड को हमको अलग करना है, तो वो डर्टी एयर को इसमें डालेंगे। यहाँ देखिए टेंजेंशियली डाला जाता है। टेंजेंशियली मतलब क्या होता है, जैसे ये कोई सर्कल है तो इसके इससे सटा के निकाल दे, मार के कहता है ना कि कनिया पे कनपट्टी में गोली मारेंगे और यहाँ से निकाल देंगे, होता है ना। टेंजेंशियली मतलब होता है सट के निकले। तो वही चीजें होता है, जैसे कि ये सर्कल है, इसमें टेंजेंशियली ये होगा, ये होगा, इस प्रकार से होता है, मतलब सर्कल से एकदम सट के निकले। तो जैसे इसका सरफेस है तो इससे टेंजेंशियली होता है इनलेट। इनलेट किधर होता है, टेंजेंशियली होता है। इस वर्ड से क्वेश्चन आता है कि Cyclone Separator में जो इनलेट होता है, जहां से हम लोग इनलेट में जो डर्टी एयर डालते हैं, कैसे डालते हैं, तो टेंजेंशियली डालते हैं, ठीक है। टेंजेंशियल का मतलब समझ गए कि जैसे कोई भी सर्कल है उसमें एकदम सट के निकलेगा इस प्रकार से, ठीक है, किनारे से। तो सर्कल डर्टी एयर डालेंगे और इसके अंदर यहाँ साइक्लोन बनता है। साइक्लोन मतलब एकदम तेजी से बहुत ज्यादा वेलोसिटी के साथ ऐसे ऐसे घूमते रहता है। तो जैसे डर्टी एयर को डालेंगे तो इस प्रकार से घूमते रहेगा, ठीक है। इस प्रकार से घूमने से क्या होगा कि एक ऊपर में आउटलेट लगा होता है जो कि एयर बाहर निकलने के लिए, और नीचे सॉलिड निकालने के लिए बाहर निकल लगा होता है, ठीक है। देखिए क्या होता है ना कि इस प्रकार से जोर जोर से घूमता है, घूमने से क्या होता है कि जो उसमें जो सॉलिड होगा उस पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स समझने के लिए आप ये सोच लीजिए कि कभी बच्चा में ऐसा हुआ है कि पत्थर में आप रस्सी बांध के जोर जोर से घुमा रहे घुमा रहे घुमा रहे, हाथ से छूट गया तो कितना दूर फेंकाता था, क्यों बाहर फेंका जाता था, बहुत दूर फेंका जाता था, क्योंकि उस पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है, यानी कि बाहर की ओर बल लग रहा है। तो वही चीज है कि इसमें जो सॉलिड है, है ना, इसमें जो सॉलिड है उस पर क्या लगेगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा, जिससे वो क्या होगा, इसके वॉल में टकराएगा। क्या होगा, वॉल में टकराएगा। टकराने से क्या होगा, वो धीरे धीरे नीचे की ओर गिर जाएगा, नीचे की ओर गिर जाएगा, है ना। और एयर जो होगा वो इस प्रकार से साइक्लोन बनते हुए ऊपर चल जाएगा, समझ रहे ना। हमको क्या करना था, एयर में से सॉलिड को अलग करना था, तो सॉलिड टकराने की वजह से नीचे गिर गया और एयर का इस तरीके से साइक्लोन बनने के कारण ऊपर चला गया, तो ये एयर निकल गया। वही चीजें यहाँ पर बोल रहा है, देखिए इनलेट टेंजेंशियली लगा हुआ है और आउटलेट के थ्रू यहाँ से सॉलिड निकलता है, ऊपर से फ्लूइड निकल जाता है या फिर एयर निकल जाता है, समझ गए। तो वही चीजें हैं। It consist of a cylindrical vessel, cylindrical vessel होता है, है ना, बेलनाकार वेसल होता है और कोनिकल बेस होता है। बेस जो इसका आधार होता है वो कोनिकल शेप का होता है। कह रहा है in the upper part of the vessel, vessel के अपर पार्ट में an inlet is fitted. Inlet एक फिट होता है जिससे क्या होता है, डर्ट एयर कोई भी फीड वगैरह को डालते हैं, ठीक है, inlet. And a fluid outlet, fluid outlet होता है at the base, fluid outlet होता है आपका बेस में, ठीक है।
Fitted with solid output, solid output के साथ, है ना। यहां से सॉलिड निकलेगा, ऊपर से फ्लूइड या फिर गैस निकलेगा, ठीक है। ये था इसका कंस्ट्रक्शन। अब बात कर लेते हैं प्रिंसिपल। अब समझ में आएगा कि ये किसके बेसिस पर काम करता है, सेंट्रीफ्यूगेशन। इसका प्रिंसिपल क्या है, तो in cyclone separator the centrifugal force is used to separate solid from fluid. क्या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बताए थे ना, बाहर की ओर जो बल लगता है, जैसे एक गिट्टी पर अगर जो रस्सी बांध के आप घुमाएंगे जोर जोर से तो बाहर की ओर फेंकाता है ना, तो वही चीजें वहां पर जो घूमेगा डर्ट एयर, तो जो उसमें सॉलिड होगा उस पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा, वो दीवार में टकराएगा जिस वजह से नीचे गिरेगा, है ना। दीवार में टकराने से उसका वेलोसिटी धीरे धीरे कम हो जाएगा तो नीचे गिरेगा, क्योंकि वेलोसिटी बहुत ज्यादा तेज है। एयर में क्या है, बहुत ज्यादा वेलोसिटी होगा तो ऊपर निकल जाएगा। तो वही बोला in cyclone separator centrifugal force is used to separate solid from fluid. जो फ्लूइड से सॉलिड को अलग करते हैं किसके बेसिस पर, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो कोई पूछ देगा इसका प्रिंसिपल क्या है, तो मेनली सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है। और कई बार ऑप्शन में सेडिमेंटेशन भी हो जाता है, तो सेडिमेंटेशन भी कह सकते हैं, नीचे की ओर बैठ जाता है ना, तो सेडिमेंटेशन पर काम करता है, मेनली सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ध्यान रखना है। फिर एक लाइन और बनता है कि separation depends not only on the particle size, सिर्फ जो पार्टिकल है उसके साइज पर डिपेंड नहीं करता है, but also on the density of the particle. इस पर क्वेश्चन बनता है, मैंने हाईलाइट किया हुआ है कि Cyclone Separator में जो पार्टिकल के साइज का सेपरेशन होता है वो किस पर डिपेंड करता है, तो पार्टिकल के साइज पे या फिर डेंसिटी पे या फिर दोनों पे, तो दोनों आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन मैंने फाइट किया है, इस टाइप का क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है, है ना, और एग्जिट एग्जाम में भी पूछा जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। Hence depending on the fluid velocity, जो फ्लूइड इस प्रकार से घूम रहा है उसका वेग है ना, velocity, cyclone separator can be used to separate all types of particles और to remove only coarse particle and allow fine particle to be carried through the fluid. कहने का मतलब है कि आप हर प्रकार के पार्टिकल को उससे दूर कर सकते हैं, या फिर आप कोर्स पार्टिकल यानी कि मोटा चूर्ण है ना, कोई मोटा वाला चूर्ण है उसको भी अलग कर सकते हैं, साथ ही साथ फाइन पार्टिकल जो एकदम महीन है उसको भी अलग कर सकते हैं, समझ रहे हैं ना। उसके वेलोसिटी पर डिपेंड करता है कि ज्यादा वेलोसिटी रहेगा तो और अच्छा काम होगा, है ना। तो इस प्रकार से आपका Cyclone Separator है। कंस्ट्रक्शन आप समझ गए, प्रिंसिपल आप समझ गए, और वर्किंग की बात करते हैं। तो वर्किंग में देखिए अब सब कुछ समझ में आएगा। वर्किंग सिंपल है। The suspension of solid in gas, solid in gas मैंने बताया था ना, gaseous suspension, liquid suspension. Liquid में अगर कोई सॉलिड पार्टिकल सस्पेंड किया हुआ है, घुल नहीं रहा है, तो वो लिक्विड सस्पेंशन हो गया। तो बोला suspension of solid in gas usually air, air में कोई सॉलिड मिला हुआ है, इज इंट्रोड्यूस्ड टेंजेंशियली, यही वर्ड पे हम फोकस करवा रहे थे, कैसे इंट्रोड्यूस किया जाता है, टेंजेंशियली, और टेंजेंशियली किसके थ्रू, इनलेट के थ्रू। तो tangentially at very high velocity, बहुत तेज के वेग से अंदर डाला जाता है, so that rotatory movement take place within the vessel. Vessel के अंदर रोटेटरी मूवमेंट होता है, शक्तिमान होता है ना, वही है ना, उस प्रकार से घूमता है, ठीक है। The fluid is removed from central outlet with the vessel. जो सेंट्रल आउटलेट होता है, ये देखिए सेंट्रल जो आउटलेट होता है उससे फ्लूइड बाहर निकल जाता है, ऊपर वाले से सेंट्रल आउटलेट से फ्लूइड बाहर निकल जाता है। और rotatory flow within cyclone separator cause particles to be acted on by सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, चूंकि रोटेटरी मोशन हो रहा है, रोटेटरी फ्लो के कारण Cyclone Separator में पार्टिकल्स मतलब सॉलिड है उस पर क्या लगता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है, जो बाहर की ओर बल लगता है, जिससे वो दीवार में टकराता है। तो ये बोला the solids are thrown out on the wall, wall पर वो थ्रोन हो जाता है, बाहर फेंकाता है। Therefore it falls to the conical base, जिससे वो कोनिकल बेस की ओर नीचे की ओर जो कोनिकल बेस था, ये देखिए कोनिकल बेस था, इसकी ओर नीचे की ओर वो बैठ जाता है, ठीक है, वही गिर जाता है। Discharge out through the solid outlet, solid outlet नीचे होता है, फ्लूइड आउटलेट ऊपर होता है, उससे निकल जाता है, फ्लूइड ऊपर चला गया, सॉलिड नीचे आ गया, ठीक है। तो समझ गए आप, इसका यूज भी समझ गए कि ये किसके लिए यूज किया जाता है, suspension of solid in a gas. Gas में अगर कोई सॉलिड है सस्पेंशन, गैसीय सस्पेंशन से भी सॉलिड अलग कर देगा, लिक्विड सस्पेंशन से भी सॉलिड अलग कर देगा, समझ रहे हैं ना। और इसका एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या है, देखिए ये सब कॉन्सेप्ट पढ़ने में ना आदमी लोग को फील होना चाहिए। मैं कोशिश कर रहा हूं आपको फील करवाया जाए सारी चीजें, और बिल्कुल इसी प्रकार से पूरा सिलेबस सारी चीजें आपको समझाई जाती हैं लाइव क्लास में। तो क्यों देरी कर रहे हैं भाई, लाखों रुपए की फीस कॉलेज में आप जमा कर चुके हैं, वहां से क्या मिला आपको पता चल चुका होगा। हजार पंद्रह सौ का कोर्स आपको ऑनलाइन लेना चाहिए, कोई भी टीचर है, मैं ही नहीं, और भी कई सारे ऑप्शंस आपके पास हैं जिनसे आपका अच्छा समझ में आ रहा है, पढ़िए, क्योंकि फार्मेसी फील्ड में जिसके पास नॉलेज है और प्रॉपर नॉलेज है उसके लिए अच्छे अच्छे जॉब्स की वैकेंसीज आती हैं। आप अच्छे और मतलब पढ़े लिखे, मतलब जिसके पास नॉलेज है, कॉन्सेप्ट है, उसका डिमांड है इस फील्ड में अभी भी, है ना। तो आपको पढ़ना चाहिए मेरे ख्याल से, और इसकी इसी तरीके से पढ़ना चाहिए ताकि आपको सिर्फ पास होने के लिए नहीं पढ़ना, टॉप करने के लिए पढ़िए, ताकि आप एक एक लाइन से क्वेश्चन कैसे बनेगा, क्योंकि अलग भविष्य में आपको भी सरकारी नौकरी चाहिए होगी, है ना। तो Government Pharmacist बनने में बहुत अच्छा सैलरी मिलता है, है ना। रेलवे हो गया, ESIC हो गया, SBI हो गया, आपका अलग अलग एजेंसीज हो जाता है, DSSSB का आया हुआ है, तो सारी चीजों को गाइड करते हैं वहां पर। एडवांटेज में क्या है, it requires small piece, small space for installation, इसके इंस्टॉलेशन के लिए बहुत ज्यादा स्पेस की जरूरत नहीं पड़ती है। It has low maintenance cost, इसके मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत कम है। सब लोग चाहता है कि भैया वैसा चीज एडवांटेज ही हो ना जिसका मेंटेनेंस कम हो। It can operate even on high temperature, high temperature पे भी इसको ऑपरेट किया जा सकता है। डिसएडवांटेज में operation cost is very high, operation cost इसका बहुत ज्यादा हाई है, यानी कि इसको ऑपरेट करने के लिए बहुत ज्यादा पैसा लगता है। It can not be use to sticky material, जो चिपचिपा सब्सटेंस होता है ना उसके लिए आप इसको यूज नहीं कर सकते हैं, यही इसका डिसएडवांटेज था। तो यहाँ तक मैंने Cyclone Separator समझाने का प्रयास किया, सारी चीजें आप समझ गए होंगे तो एक प्यारा सा कमेंट करिए और आराम से आप निकल सकते हैं। आगे मैं कोर्सेज की जानकारी देने वाला हूं जो बच्चा इंटरेस्टेड है, ठीक है। आराम से एक प्यारा सा कमेंट करिए और आराम से जाइए, फिर नेक्स्ट डे क्लास वीडियोस को देखिएगा, ठीक है। तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो आइए प्ले स्टोर पर और D.Pharma 1st year के कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर आपको रिकॉर्डेड क्लासेस के थ्रू पूरा सिलेबस मिलेगा ही, साथ ही साथ डेली लाइव क्लासेस के थ्रू मैं 3 बार से ज्यादा आपको सिलेबस रिवाइज कराऊंगा, ठीक है। जनवरी से डेली लाइव क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, कोई भी क्लास आपका मिस नहीं हुआ है, सारी चीजें आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिल जाएगी और अभी भी डेली लाइव क्लासेस मिल रहा है। ई बुक पीडीएफ नोट्स आपको प्रोवाइड कर देंगे, चैप्टर वाइज एक्सरसाइज प्रोवाइड कर देंगे, जिससे हर चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पता चल जाएगा, चैप्टर वाइज टेस्ट पता चल जाएगा, लाइव चैट बाइलिंगुअली और साथ ही साथ एग्जिट एग्जाम को लेकर के अलग अलग कोर्स नहीं, इसी कोर्स में आपको एग्जिट एग्जाम के बारे में भी पढ़ाया जाएगा, जैसे यहाँ पे बता रहा हूँ। और यदि आप गाइड चाहते हैं, गाइड यानी कि हमारे द्वारा स्टडी मटेरियल नोट्स, तो इस नोट्स को मंगा सकते हैं पांचों सेट को, ठीक है। यदि इंटरेस्टेड हैं तो प्ले स्टोर पे जाइए, then Udit Pharmacy सर्च कीजिए, ऐप को इंस्टॉल कीजिए, नाम ईमेल आईडी डाल के लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद स्टोर वाले सेक्शन में जाएंगे तो कोर्स भी दिख जाएगा, बुक भी दिख जाएगा। आप जो ऑर्डर करना चाहते हैं यहीं से ऑर्डर कर सकते हैं। आगे की जानकारी के लिए आप इस नंबर पर कॉल कर लीजिए, सुबह आठ बजे लेकर के शाम के छह बजे तक। हमारी टेक्निकल टीम आपको कंप्लीटली हेल्प करने की कोशिश करेगी और पूरे तरीके से हम लोग सहयोग करेंगे और कोई दिक्कत नहीं है। आशा करते हैं आपको वीडियो लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और लगातार हमारे साथ बने रहिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.